हे गाइज, मेरा नाम devbind और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का ट्यूटोरियल नंबर सेवन। अगर आपने अभी तक ट्यूटोरियल नंबर सिक्स नहीं देखा है तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के ऊपर भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है file menu का पार्ट टू, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा open, recent document और close ऑप्शन के बारे में। ओके, तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना LibreOffice Impress software start कर लिया है। अगर आपने अभी तक इसको स्टार्ट नहीं किया है तो आप अपने स्टार्ट मेनू पे क्लिक करके आप वहाँ पे टाइप कर दीजिए इम्प्रेस, और इम्प्रेस टाइप करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से इंटर का बटन प्रेस कर देना है। इसको प्रेस करने से आपका लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का सॉफ्टवेयर open हो जाएगा। अगर आपके सिस्टम में लिब्रे ऑफिस का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं है तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इस सॉफ्टवेयर को download कर सकते हैं और ईजिली आप इसको इंस्टॉल भी कर सकते हैं। ओके, तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है आपके अपने file menu में, और file menu में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है open. इसका शॉर्टकट की आपको मिलेगा कंट्रोल प्लस ओ बटन, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने से आपका open का डायलॉग बॉक्स open हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना वो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है जिसको आप open करना चाहते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे डेस्कटॉप के ऊपर एक फ़ाइल है जिसका नाम है सैंपल डॉट ओ डी पी। तो जो आपका डॉट ओ डी पी फाइल है ये आपके लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का फाइल है। ओके, तो जो आपका डॉट ओ डी पी नाम है ये आपके लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का एक्सटेंशन है। तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा open का, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका सैंपल का फाइल open हो जाएगा, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे टाइप है सैंपल डॉट ओ डी पी और इसके अंदर के जो कुछ भी यहाँ पे कंटेंट्स है वो सब यहाँ पे open हो गए हैं, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा open ऑप्शन। इसके बाद आपको फिर से जाना है आपके अपने file menu में। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा recent document, जिसके अंदर आपको हाल ही में खोली गई सभी फाइल्स का नाम दिखेगा, जिसके ऊपर क्लिक करके आप इन सभी फाइल को ईजिली open कर सकते हैं। ओके, तो जो आपका recent document ऑप्शन है इसमें बाय डिफ़ॉल्ट 25 recent फाइल दिखाई देती हैं। अगर आप चाहें तो इन सभी recent फाइल को क्लियर भी कर सकते हैं। इसको क्लियर करने के लिए आपको सभी से नीचे एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है क्लियर लिस्ट। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका ये पूरा लिस्ट क्लियर हो जाएगा। तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको जाना है आपके अपने file menu में। इसके बाद recent document ऑप्शन में, और इसमें जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर टाइप है नो डॉक्यूमेंट्स। ओके, तो ये था हमारा recent document ऑप्शन। इसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा close का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा सैंपल का फाइल open था वो यहाँ से close हो गया। ओके, तो ये था हमारा close ऑप्शन। ओके, तो ये थे file menu के कुछ ऑप्शंस जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। तो उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.